बॉर्णिंग शुक्रवाद हम आपको एक मैसेज देना चाहरे हैं और मैसेज के मध्यम से आपको जो नई ऑपरेटर आते हैं और अपरेटर आते हैं उसके लिए मैसेज है और मैसेज यह है कि जो भी काम करते हैं करने किसी कंपरीम जब आते हैं तो दो चीज़ें होती है अब दो चीज़ों में एक होता है कि काम के लिए जीने के लिए काम करना है से जीने के लिए काम करना है कि यह वो सी कर दो जब दिमाग में आ जाती है तो ओन्हों मत ओना थाइं शक्री इंक आपको काम के लिए जीना है ना कि जीने के लिए काम करना है तो वह फर्क है कि यह मेरा का मैसेज का मैं अभी केमपेन चालू करो हूं कि मेरी डाइब और मेरी मशीन और उसकी ऑपरेटिंग उसकी फंक्शनल नौलेज और परेटिंग फंक्शनल नौलेज का पूरा घ्यान यह मेरा हमारा है उस हर कि कि कैमदाक करने यह जडिदें और वह जीसा कि बौद भी होरक जाएन इसके त्रेडिंगर कि एच्डी करने की कि इसको कोई जरूद नहीं है लोग है आप 早प ट्रेंटरेंक दूसरा आपको जो भी काम कर रहे हो उसमें आपको प्राउड होना चीए और प्राउड आपको ऐसी दिलाता है आपको काम करने की इच्छा दिलाता है आप जो पाओगे सोचोगे कि मुझे कुछ पता नहीं है मैं काम करने आया हूँ मुझे कुछ बता नहीं रहा है तो ऐसे आदमी करक्की नहीं कर सकता आपको जो ट्रेनिंग दी जा रही है जो मैं ट्रेनिंग दे रहा हूँ है वो ट्रेनिंग आपकी पढ़ाई हो और उस ट्र वो जो ट्रेणिंग बेस है और एक णिस करो तो आप प्रैक्शन मताइब हो एक प्रैक्टिस में प्रैक्टिस है उससे आपकी स्किल बढ़ेगी उस्किल बढ़ेगी, तो आपकी नौलिज अपने आप बढ़े जाएगी और जब knowledge बढ़ेगी तो आपको बहुत दूर तक ले जाएगी आपके हर कदम के साथ देगी और जो ये भीर है और प्रेटरों की एल्परों की जो आपके सम्पच अभी काम कर रहे हैं उनसे आपको अलग करेगी अलग करने का मतलब मेरा कहने का ही है आप जब सीखोगे आप अपनी मशीन के बारे में अपनी डाई के बारे में जब जाओगे तो जो दस साल पुराना ऑपरेटर है तो बोलेगा कि अरे तो अभी आया था ये अब से जाता जाए गया उनसे अलग होना है और उनसे अलग होने के लिए आपकोई काम करना उबद ज आपको नौलिग आई भी की जो रास्ता है इसमय आब तो बताया है अभी हम जो है कल से मेरी डाई मेरी मशीन केमपेशन केंपेंग क्यों कौन कोसे पार लगे हुए हैं हर एक पार क्या कृश्र प्रेस में रोल है ऐसे ही मशीन का फारबर प्रेस मेंकेनिकल प्रेस आड्योली प्रेस में लिए वुद्र होती है मैं भी डाई को ब्रीज बता देता हूं वाखी माई मशीन और माई डाई जो केम्पेन है वो स्टार्ट होगा तो मैं उसको डिटेल कर बताऊंगा जासे अगर हम वाई डिजाइन होलें तो सिंपल डाई सिंपल डाई और सिंगल डाई हो देते हैं एक ऑपरेशन का जो एक स्टोप में एक ऑपरेशन कोंफॉर्म होता है तो सिंगल डाई सिंगल डाई में पाउनने क्या होता है और सिंगल स्टेशन के डाई में क्या होता है कंपाउंड डाई में क्या होता है कॉंबिनेशन में क्या होता है गैंगिंग में क्या होता है यह हम आपको वन भाई वन करके सारे वीडियो के मार्दम से अभी मैं ओफलाइन हूँ साथे पैको क्यातेs सपेश्यारे साइब निवेदन इतना गारा सिक्राण से काम को मजबूरी मेद समझेटे kidney कहाई को है यह मेरा आपका मैसेज है और इसलिए यह मैसेज जलूरी है कि जो हम कल से स्कार्ट करेंगे, केमपेंग उसके लिए मैसेज है कि मल ऐसा नहीं है कि आपने वीडियो देखा और प्रेक्टिस नहीं की और कि जी हम सब कुछ सीख गए आपको महनद करनी पड़ेगी जो चीजें हैं हम सारी बताएंगे वारिकी से बताएंगे और आपका स्किल जो लेबल है वो हैलपर से ऑपरेटर ऑपरेटर से डाई सेटर लाइनिक चार्ट शुपरवाइजर और आगे आप जितना नौलिज गेंग करोगे आपको कोई रूप नहीं सकता आप आगे बढ़ोगे यह मेरी जो इच्छा है और जो हमारी पुरी टीम है मैं पुरा टीम को अप्टी को मजबूप करना चाहता ह और जो हमारा जो यह वीडियो वेर हमी टेखेंगे उनके लिए मैसेज है कि आप इसे फॉलो करें धन्यबाद